एग्जामिनेशन से वो खत्म हो चुके हैं, ठीक है, और I know आप बहुत ज़्यादा एंजॉय कर रहे होंगे, पर देखो एंजॉय करने के साथ साथ अब आपको पढ़ाई भी करनी पड़ेगी। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ? क्योंकि आप सब अब एंटर कर चुके हैं टेंथ स्टैंडर्ड में, और tenth standard is the first step towards your future. आपके फ्यूचर के तरफ जो टेंथ स्टैंडर्ड है बच्चों, ये पहला पड़ाव है। और ऐसा कहते हैं कि अगर आप टेंथ स्टैंडर्ड में थोड़े ज़्यादा अच्छे मार्क्स लाओ, ठीक है, सो आपका फ्यूचर भी थोड़ा बेटर होगा। मतलब ऐसा कंफर्म नहीं है, पर ऐसा कहा जाता है। और एक चीज़ मैं आपको कंफर्म बता सकता हूं कि अगर आपको इलेवेंथ स्टैंडर्ड में, चाहे आपको साइंस लेना है, चाहे आपको कॉमर्स लेना है या फिर आर्ट्स लेना है, अगर आपको इलेवेंथ स्टैंडर्ड में एक अच्छे कॉलेज में एडमिशन लेना है तो टेंथ स्टैंडर्ड के मार्क्स बहुत ज़्यादा मैटर करेंगे। सही बात है, ठीक है। तो अब आपके दिमाग में एक क्वेश्चन होगा कि सर अब हम हमारे जो टेंथ की प्रिपरेशन है उसे स्टार्ट कैसे करें, कैसे हम अपने टेंथ की स्टडीज़ को स्टार्ट करें, कौन-कौन से हम स्टेप्स को फॉलो करें जिससे हम अपने टेंथ की स्टडी को और एफिशिएंट बना सकते हैं, कम मिस्टेक्स करेंगे, सही है, कम से कम मिस्टेक्स हो और ज़्यादा से ज़्यादा हम प्रोडक्टिव हो। तो यही बच्चों आज हम लोग डिस्कस करेंगे आज के इस वीडियो में, सही है। अगर आप मुझे नहीं जानते तो मैं आपको बता दूं, मेरा नाम है अभिषेक सिंह और मैं टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड को पढ़ाता हूं जेआर कॉलेज और JR Tutorials के ऊपर, सही है। टेंथ स्टैंडर्ड को साइंस टू सब्जेक्ट में पढ़ाता हूं और कुछ लेसन साइंस वन के भी पढ़ा लेता हूं कभी-कभी, सही लगा, ठीक है। सो बच्चों अब हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारा ये वीडियो। सबसे पहली बात, अब आपको डाउट है कि सर हम लोग ने तो नाइन्थ स्टैंडर्ड पढ़ा, नाइन्थ स्टैंडर्ड में बहुत सारी चीज़ें थी, पर अब बहुत सारी चीज़ें चेंज होने वाली है बच्चों आपके टेंथ स्टैंडर्ड में। सब्जेक्ट ऑलमोस्ट वही रहेंगे, पर एग्जामिनेशन का तरीका, ठीक है, एग्जामिनेशन में जो सिलेबस होगा उसमें काफ़ी ज़्यादा ड्रास्टिकल चेंजेस आने वाला है। तो वो सब कुछ आज हम लोग जानेंगे इस वीडियो के अंदर, सही है। तो हम लोग सबसे पहले जानेंगे कि हमारा सिलेबस क्या है, कौन कौन से सब्जेक्ट हमें पढ़ने हैं। फिर हम लोग ये जानेंगे कि भैया जो टेंथ स्टैंडर्ड है वो नाइन्थ स्टैंडर्ड से अलग कैसे है, कैसे हम लोग बोल सकते हैं कि भैया नाइन्थ के अंदर हम लोग ने ये ये किया है, अब टेंथ के अंदर हमें और इंप्रूवमेंट करनी पड़ेगी, और उन इंप्रूवमेंट करने के हमें कुछ स्टेप्स बता दीजिए सर, सही है, हमें कुछ ऐसे स्टेप्स बता दीजिए जिससे हमारा जो टेंथ स्टैंडर्ड है उसकी प्रिपरेशन हम लोग आज ही से शुरू कर सकें और अच्छे एफिशिएंट तरीके से शुरू कर सकें, ताकि हमारे जो मार्क्स हैं बोर्ड में वो अबव नाइन्टी परसेंट ही रहे, ताकि हम अच्छे कॉलेज में एडमिशन ले सकें, सही है। क्योंकि आप लोगों को पता है ना कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया, काफ़ी सारे बच्चे आ चुके हैं, कंपटीशन इतना इतना पढ़ते हैं कि मतलब अच्छे कॉलेजेस में सीटें, सीट जो होती है वो लिमिटेड होती है ना, तो एक क्राइटेरिया होता है, एक परसेंटेज का क्राइटेरिया होता है कि इतना परसेंटेज आपको लाना ही पड़ेगा तभी आपको वहां पर एडमिशन मिलेगा, सही है। और अगर आपको अच्छे कॉलेज में एडमिशन मिल गया तो फ्यूचर आपका अच्छा है, सही है, ठीक है। तो चलो बच्चों स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। वीडियो का टॉपिक क्या रहेगा, यहाँ पे मैंने ऑलरेडी लिखा हुआ है how to start tenth class preparation, ठीक है। क्लास टेंथ की प्रिपरेशन हम कैसे स्टार्ट कर सकते हैं, और ये ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फाइव के बच्चों के लिए है। अगर सिलेबस चेंज नहीं हुआ आगे तो आगे के बच्चे भी ये वीडियो देख सकते हैं। चलो सबसे पहले हम लोग ये जानते हैं बच्चों कि हमारा सिलेबस क्या है। जब हम लोग टेंथ स्टैंडर्ड में एंटर कर रहे हैं तो कौन कौन से सब्जेक्ट हमें पढ़ने पड़ेंगे।
टोटल आप लोग को ये छह सब्जेक्ट पढ़ने पड़ेंगे बच्चों। कौन कौन से हैं? सबसे पहला है आपकी तीन लैंग्वेजेस, ये आपके तीन लैंग्वेजेस हैं। सबसे पहले है आपका इंग्लिश, हिंदी और मराठी, ठीक है। हिंदी, इंग्लिश, मराठी, ये आपको तीनों लैंग्वेजेस पढ़ने पड़ेंगे। इनके जो एग्जाम होंगे बच्चों वो होंगे आपके 80 मार्क्स के। आपका जो पेपर आएगा वो आएगा 80 मार्क्स का, इसमें भी और मराठी में भी आपको 80 मार्क्स का पेपर मिलेगा। तीन घंटा आपको मिलेगा इसको सॉल्व करने के लिए। बात समझ में आ गई? सिंपल सी चीज़ है। फिर आते हैं बच्चों अपने मेन लेसन्स के ऊपर, जिनमें आपको थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा, प्रिपरेशन करना पड़ेगा, क्योंकि इसके अंदर देखो ज़्यादातर पैसेजेस रहेंगे, ज़्यादातर ग्रामर रहेंगे, तो आपको ग्रामर प्रिपेयर करना है। एंड ऑफ द मोमेंट एक महीने के एक मंथ, एग्जाम के एक मंथ पहले भी अगर आप प्रिपेयर करोगे तो चलेगा। अब आते हैं बच्चों हम लोग मैथमेटिक्स के ऊपर। अब मैथमेटिक्स बच्चों दो पार्ट में है, मैथ्स वन और मैथ्स टू, दो पार्ट में आपको पढ़ना है। आज अब अभी के टाइम पे इसे मैथ्स वन मैथ्स टू बोलते हैं। जब हम लोग, मैं टेंथ स्टैंडर्ड में था, नाइन्थ स्टैंडर्ड में था, तो उसे अलजेब्रा, अलजेब्रा ज्योमेट्री बोलते थे, सही है। तो आपको दो सब्जेक्ट इसमें पढ़ने हैं, एक होगा बच्चों आपका मैथ्स वन एंड मैथ्स टू, सही बात है। दोनों को कम, दोनों के कंबाइन को मार्क्स को ही कैलकुलेट किया जाता है, पर जब आप एग्जाम देने जाओगे तो आपको दोनों अलग अलग एग्जाम देने हैं, ठीक है। ये एग्जाम होगा आपका चालीस मार्क्स का और ये एग्जाम होगा बच्चों आपका चालीस मार्क्स का, सही है। तो चालीस चालीस मार्क्स के आपको एग्जाम देने हैं, सही है। बचा जो बीस मार्क्स है, इसमें जो बीस मार्क्स है बच्चों वो इंटरनल होता है, मतलब आपका जो स्कूल है वो आपको देगा बीस मार्क्स। सिमिलरली यहाँ से भी बीस मार्क्स इंटरनल, यहाँ से भी बीस मार्क्स इंटरनल, और इन दोनों का मिला के भी दस दस मार्क्स, यानी बीस मार्क्स इसका भी इंटरनल। फिर हम लोग अपने फिफ्थ सब्जेक्ट की बात करते हैं, that is science and technology, ठीक है। साइंस एंड टेक्नोलॉजी की बात करते हैं, इसमें भी दो है, science and technology part one, science and technology part two. अब जो science and technology part one है बच्चों, उसमें ज़्यादातर जो फिजिक्स के लेसन है और फिजिक्स केमिस्ट्री वाले लेसन है बच्चों। तो अगर आप इलेवेंथ स्टैंडर्ड के आगे जाओगे तो आप लोग को फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी ऐसे सब्जेक्ट पढ़ने पड़ेंगे, सही है। तो जो पार्ट वन है बच्चों, ध्यान से सुनो, जो पार्ट वन है उसमें आपको कौन कौन से सब्जेक्ट के लेसन्स पढ़ने हैं? आपको पढ़ने हैं फिजिक्स वाले लेसन, आपको पढ़ने हैं केमिस्ट्री वाले लेसन, समझ रहे हो, ठीक है। और जो पार्ट टू है, पार्ट टू में आपको मेनली बायोलॉजी और ईवीएस जैसे लेसन्स पढ़ने हैं, समझ रहे हो, जो ज़्यादातर बायोलॉजी और ईवीएस से रिलेटेड लेसन्स है, जैसे एनिमल किंगडम क्या हो गया, फिर लाइफ प्रोसेसेस हो गया, तो वो हम लोग को पढ़ने हैं हमारे पार्ट टू के अंदर। ये भी दो अलग अलग पार्ट के लेसन है, दोनों का एग्जाम आपका अलग अलग होगा। ये पार्ट वन होगा फोर्टी मार्क्स का और ये भी क्या होगा बच्चों आपका फोर्टी मार्क्स का पेपर होगा, दोनों मिला के आपका एटी हो जाएंगे और बीस मार्क्स का इंटरनल। लास्ट हमारा बचा है बच्चों सोशल स्टडीज। अब सोशल स्टडीज में भी दो अलग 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 सब्जेक्ट है। एक है आपका हिस्ट्री एंड पॉलिटिकल साइंस और दूसरा है आपका ज्योग्राफी एंड इकोनॉमिक्स। तो ये भी आपके दो अलग अलग सब्जेक्ट है और सेम दोनों के चालीस चालीस मार्क्स से अलग अलग एग्जाम होंगे, सही है। लेकिन जब आपका रिजल्ट आएगा ना बच्चों, तो आपका रिजल्ट इस सब इस फॉर्म में आता है, मतलब वो चालीस चालीस को मिलाकर एक साथ रिजल्ट दिया जाता है, सही है। और आप लोग में से कुछ बहुत सारे लोग को नहीं पता होगा और बहुत सारे लोग बताते नहीं है, जब आपका रिजल्ट आता है ना तो रिजल्ट आता है बच्चों बेस्ट ऑफ फाइव में। रिजल्ट किसमें होता है? Best of five. Best of five का मतलब क्या है? आपको पढ़ने हैं बच्चों छह सब्जेक्ट, दिख रहा है यहाँ पे छह सब्जेक्ट है ना, मतलब मिला जुला के टोटल छह सब्जेक्ट है। साइंस एंड टेक्नोलॉजी दो पार्ट है पर वो एक ही सब्जेक्ट है, मैथ्स, मैथ्स वन, मैथ्स टू दो पार्ट है पर वो एक ही मैथमेटिक्स है। सोशल स्टडीज में हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस एक सब्जेक्ट है, आपका ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स एक सब्जेक्ट है, एक बुक है ना, पर दोनों मिला के हम लोग सोशल स्टडीज ही कंसिडर करते हैं। तो मिलाकर बच्चों आपके टोटल कितने लेसन हैं? टोटल आपके कितने लेसन है, तो सॉरी टोटल आपके कितने सब्जेक्ट है? छह सब्जेक्ट है। पर जब आपको बोर्ड में परसेंटेज मिलेगा तो वो मिलेगा बच्चों बेस्ट ऑफ फाइव में, मतलब इन छह के छह सब्जेक्ट्स में से जिसमें भी आपको सबसे कम मार्क्स मिलेगा, जैसे मान लो आपको मराठी के अंदर सबसे कम मार्क्स मिला, ठीक है, मराठी में आपको सबसे कम मार्क्स मिला, तो इस मराठी को गिना ही नहीं जाएगा, इसको एक्सक्लूड कर दिया जाएगा, समझ रहे हो। अगर इसके इसके अंदर आपको सबसे कम मार्क्स मिला तो इस सब्जेक्ट को गिना ही नहीं जाएगा, आपको मार्क्स मिलेंगे बच्चों 500 में से, समझ रहे हो। टोटल अगर छह सब्जेक्ट है और छह के छह सब्जेक्ट सौ मार्क्स के, एटी मार्क्स का पेपर देना है, बीस मार्क्स इंटरनल, तो टोटल सौ मार्क्स होते हैं, तो छह सब्जेक्ट है, छह सौ मार्क्स का होना चाहिए, पर बेस्ट ऑफ फाइव है, मतलब एक ऐसा सब्जेक्ट आपका एक्सक्लूड कर दिया जाएगा, निकाल दिया जाएगा जिसमें आपको कम मार्क्स मिले हैं, तो आपको 500 में से ही मार्क्स मिलेंगे। अब इसका एडवांटेज क्या है? इसका एडवांटेज ये है बच्चों कि आपका जो परसेंटेज है ना वो बढ़ जाता है इससे। अगर आप ये वाला सब्जेक्ट लेके जिसमें आपको लीस्ट मार्क्स मिला ना, उसको भी लेके अपना परसेंटेज निकालोगे तो उससे परसेंटेज आपके कम होते हैं और बेस्ट ऑफ फाइव में आपके परसेंटेज थोड़े से बूस्ट हो जाते हैं, सही है। तो इसका एक फायदा है। और कुछ बच्चों का डाउट होता है कि अगर सर जो मेरा सब्जेक्ट एक्सक्लूड होने वाला है, जो बेस्ट ऑफ फाइव में निकल जाने वाला सब्जेक्ट है, अगर वो सब्जेक्ट में फेल हो गया तो क्या होगा? फेल नहीं होना है बच्चों, ये क्राइटेरिया है कि आपको छह के छह सब्जेक्ट में पास होना है, छह के छह सब्जेक्ट में पास होना ही पड़ेगा, सही बात है, तभी आप पास कंसिडर किए जाओगे टेंथ स्टैंडर्ड। अगर आप कोई भी एक सब्जेक्ट में फेल हो गए तो आप फेल कंसिडर किए जाओगे, समझ रहे हो। तो आपको छह के छह सब्जेक्ट में पास होना है, पर ये फंडा क्या है कि जिसमें भी आपको लीस्ट मार्क्स मिलेगा, सबसे कम मार्क्स मिलेगा, उसे आपकी बोर्ड क्या करती है, एक्सक्लूड कर देगी, निकाल देगी, और बाकी के जो पांच सब्जेक्ट बटे बचे जो है उन्हें ही काउंट करेगी आपके रिजल्ट के लिए, सही है। तो I hope आप लोगों को ये जो क्राइटेरिया है, बहुत सारे लोग नहीं बताते, पर I hope आप लोगों को ये वाली जो चीज़ है वो पता चल गई होगी।
नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं बच्चों एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की तरफ कि सर हमारा जो टेंथ स्टैंडर्ड है ये कैसे डिफरेंट है नाइन्थ स्टैंडर्ड से। और जैसे नाइन्थ स्टैंडर्ड में हम लोग ने बहुत सारी पढ़ाई की है, सेम सेम सब्जेक्ट थे, तो क्या इतना डिफरेंट है कि लोग एकदम हाइप बना के रखे। सबसे पहली बात बच्चों, नाइन्थ स्टैंडर्ड में जब आप पढ़ते थे तो आप लोग का सेमेस्टर वाइज एग्जाम होता था। जैसे मान लो नाइन्थ स्टैंडर्ड के साइंस में मान लो पंद्रह लेसन है, ठीक है, या फिर मान लो सोलह लेसन है, सोलह लेसन आपको पूरे टेक्स्ट बुक में दिए हुए हैं। तो आपकी एग्जामिनेशन कैसे होती थी, आपको सेम सेमेस्टर वन में, जब सेमेस्टर वन की दिवाली वेकेशन के पहले वाली एग्जाम होती थी तो इसमें से आठ लेसन आपको प्रिपेयर करने होते थे, और जब सेमेस्टर टू आप देते थे तो बाकी के जो बचे हुए आठ लेसन है वो प्रिपेयर करते थे। मतलब फर्स्ट एट जो लेसन है डिपेंड करता है कॉलेजेस स्कूल्स के ऊपर, तो पहले जो एट लेसन है वो आप प्रिपेयर करते थे किसके अंदर, आपके सेमेस्टर वन में, और बचे हुए जो एट लेसन है वो आप प्रिपेयर करते थे सेमेस्टर टू में। ये होता था नाइन्थ स्टैंडर्ड में, सही बात है, ये होता था नाइन्थ स्टैंडर्ड में। पर अगर मैं बात करूं बच्चों आपके टेंथ स्टैंडर्ड की, टेंथ स्टैंडर्ड की बात करें बच्चों अगर हम लोग, तो जैसे मान लो अभी साइंस टू का एग्जाम्पल लेते हैं, science part two, science part two में बच्चों टोटल है दस लेसन, ठीक है, टोटल कितने लेसन है, दस लेसन है। तो ऐसा नहीं होगा कि सेमेस्टर वन में आपको पांच लेसन पढ़ने और सेमेस्टर टू में आपको पांच लेसन पढ़ने, ऐसा नहीं होगा। जब आपकी फाइनल बोर्ड एग्जाम होगी, जब आपकी फाइनल बच्चों बोर्ड एग्जाम होगी तो आपके दस, आपको दस के दस लेसन पढ़ने पड़ेंगे। मतलब आपको पूरी की पूरी टेक्स्ट बुक पढ़नी पड़ेगी, जो भी आपकी टेक्स्ट बुक है, चाहे वो साइंस वन की हो, चाहे वो साइंस टू की हो, चाहे वो मैथ्स वन की हो, मैथ्स टू की हो, हिस्ट्री सिविक्स की हो, ज्योग्राफी की हो, आपको पूरी की पूरी टेक्स्ट बुक पढ़नी पड़ेगी। पूरे टेक्स्ट बुक में से आपको क्वेश्चंस मिलेंगे। पहली बात समझ में। दूसरी बात क्या है बच्चों कि जब आप नाइन्थ स्टैंडर्ड देते थे, जब आप नाइन्थ स्टैंडर्ड पढ़ते थे बच्चों, तो उसके जो क्वेश्चन पेपर है वो आपका स्कूल ही बनाता था। सही बात है, जो क्वेश्चन पेपर है वो आपका स्कूल ही प्रिपेयर करता था, आपकी स्कूल की जो टीचर्स थी वही प्रिपेयर करती थी। तो उस टाइम पे होता क्या था कि जैसे मान लो आप स्कूल के टाइम पे नाइन्थ स्टैंडर्ड में कैसे पढ़ते थे, आपकी जो टीचर है वो आपको पढ़ाती थी, एक क्वेश्चन देगी फिर उसका आंसर लिखवा देगी, क्वेश्चन देगी उसका आंसर लिखवा देगी, और प्रोबेबली यही चांसेस होता था कि वो जो क्वेश्चंस मैडम दे रही है उन्हीं क्वेश्चंस में से आज जो आपका क्वेश्चन पेपर है उसमें से क्वेश्चंस आएंगे। सही बात है, अलग से कुछ क्वेश्चन नहीं आता था क्योंकि वही आपकी मैडम ही प्रिपेयर कर रही है, वो क्वेश्चंस आपको दे रही है और मैडम ही आपका क्वेश्चन पेपर भी बना रही हैं। पर अब ऐसा नहीं होगा टेंथ स्टैंडर्ड में। टेंथ स्टैंडर्ड में क्या होगा, जो क्वेश्चन पेपर है बच्चों वो बोर्ड की तरफ से आएगा, महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड की तरफ से आपको क्वेश्चन पेपर मिलेगा। तो इसमें आपको पूरी की पूरी text book line by line पढ़नी पड़ेगी। मैं आप लोगों को बताऊंगा स्टेप्स क्या क्या है पढ़ने के, वो बताऊंगा अभी आगे चल के, पर अभी इतना समझो कि बोर्ड के बोर्ड आपका क्वेश्चन पेपर बनाएगी, that's why आपको पूरी की पूरी टेक्स्ट बुक पढ़नी पड़ेगी इस दौरान में। बात समझ में आ रही है? ठीक है।
पहली बात, डरना नहीं आप लोग को टेंथ स्टैंडर्ड में। टेंथ स्टैंडर्ड बहुत ही ईजी है, ठीक है। और क्या डिफरेंस है? ये पहला डिफरेंस हो गया, ये दूसरा डिफरेंस हो गया। और क्या डिफरेंस है? जो टेंथ स्टैंडर्ड का आप एग्जाम देते थे, जो मान लो दिवाली के पहले का एग्जाम या फिर समर अभी जो आपने एग्जाम दिया है, वो आप अपने ही स्कूल में देते थे, सही बात है। तो आप जो एग्जाम दे रहे थे बच्चों, वो आप सेम स्कूल में दे रहे हो जैसे स्कूल में आप पढ़ रहे हो, सही बात है। जैसे मान लो आप किसी भी स्कूल में पढ़ रहे हो तो आप नाइन्थ का एग्जाम उसी स्कूल में वहीं के बेंच पे बैठ के दोगे ना। पर टेंथ में ऐसा नहीं होगा बच्चों, टेंथ में आपका सेंटर लगेगा, समझ रहे हो? टेंथ में आपका सेंटर लगेगा, आपको एक शीट मिलेगी, ठीक है, जिसमें आपका सेंटर होगा कि आपको आपके ही एरिया में, आपके पास पास में कुछ स्कूल्स होंगी, तो आपको किसी दूसरे स्कूल में जाना पड़ेगा। वहां पर जो टीचर होगी, जो इन्विजिलेटर होंगे, जो टीचर होंगी, वो किसी दूसरे स्कूल की होंगी या फिर आपकी स्कूल की भी हो सकती है अगर आपकी लक अच्छी है तो। पर कोई बात नहीं, लक पे डिपेंड नहीं करना, हमें अपना हार्डवर्क करना है, ठीक है। तो आपको आ, किसी दूसरे स्कूल में जाना है, वहाँ की स्कूल की बेंच के बेड पे आपको एग्जाम देने हैं, ठीक है। तो आपका सेंटर लगता है बच्चों, अलग अलग स्कूल में आपको जाना पड़ेगा, सही बात है, ठीक है। तो ये बोर्ड के बोर्ड की एग्जामिनेशन है, पूरा का पूरा आपको पढ़ना है। तो these are some differences from tenth standard, sorry from ninth standard in tenth standard. Clear है, समझ में आ गया? तो ये कुछ डिफरेंसेस है बच्चों आपके टेंथ स्टैंडर्ड के अंदर, जिसे आपको फॉलो करना पड़ेगा, सही है। अब बात कर लेते हैं बच्चों स्टेप्स टू स्टडी। मुझे पता है बहुत सारे बच्चे इसके लिए आए हैं, तो मैं आप लोग को बच्चों एक प्रूवन तरीका बताऊंगा, ऐसा तरीका बताऊंगा जो बहुत सारे बच्चों ने ऑलरेडी ट्राई किया है और बहुत सारे बच्चों के ऑलरेडी अच्छे मार्क्स आ चुके हैं इन तरीकों को यूज करके, ठीक है। यूट्यूब पे आपको वैसे बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगी, बहुत सारे अलग अलग लोग हैं जो मतलब कुछ भी बनाते हैं व्यूज़ के लिए, व्यूज़ के लिए अलग अलग चीज़ें बना देंगे, पर हम उनकी बात नहीं करेंगे। हम ऐसे स्टेप्स की बात करेंगे स्टडी करने के लिए जो प्रूवन है, जिससे बहुत सारे लोगों को फायदा हुआ है, सही बात है, ठीक है। तो कुछ स्टेप्स हैं, उनकी हम लोग बात करेंगे। उस तरीके से अगर आप पढ़ोगे तो कम से कम आपकी मिस्टेक होगी और आप ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे से एक्सप्लेन करके अच्छे ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स आप सिक्योर कर सकते हो अपने बोर्ड की एग्जामिनेशन में। पहली बात, step number one, step number one is बच्चों एक्सप्लेनेशन। ध्यान से सुनो क्या है। जैसे मान लो आपने अपने टेंथ साइंस टू की बुक उठाई और सबसे पहला लेसन है इनहेरिटेंस एंड वेरिएशन। अब आपको सबसे पहले क्या करना है बच्चों, फर्स्ट स्टेप, जो भी आपको टॉपिक पढ़ना है उसके अंदर, उस टॉपिक का सबसे पहले आपको एक्सप्लेनेशन देखना पड़ेगा। कहाँ से मिल सकता है एक्सप्लेनेशन? या तो आप किसी कोचिंग में जा रहे हो, ट्यूशन में जा रहे हो, क्लासेस में जा रहे हो, वहां से आप देख सकते हो। अगर आप लोग को सारी सारी चीज़ें फ्री में चाहिए, देखो यूट्यूब एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आपको सब कुछ मिल जाएगा फ्री में, अगर आपको ढूंढना आता है तो, सही है। वैसे भी आपको ढूंढने की जरूरत नहीं है कोई भी। आप हमारे चैनल पे JR Tutorials पे जाओ, प्लेलिस्ट में जाओ, हर एक सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट बनाई हुई है बच्चों। तो सबसे पहला आपका काम है कि जो भी टॉपिक आपको पढ़ना है, जैसे मान लो इनहेरिटेंस एंड वेरिएशन में आपको प्रोटीन सिंथेसिस पढ़ना है, आप टॉपिक वाइज टॉपिक पढ़ेंगे, आप पूरा लेसन कोई भी बच्चा एक बार में नहीं पढ़ेगा। कोई भी बच्चा ऐसा नहीं सोचेगा कि चलो पूरे लेसन की वीडियो देख लेता हूं उसके बाद पढ़ूंगा, ऐसा नहीं। आप सिर्फ एक वीडियो या दो वीडियो देखो, बहुत ज्यादा है, ठीक है, उससे ज्यादा आप लोगों को नहीं देखना है, सही है। तो आप एक टॉपिक की वीडियो देख लो, मान लो आपने सबसे पहले एक टॉपिक की वीडियो देख ली, आपको एक्सप्लेनेशन समझ में आ गया कि क्या बोला है सर ने, सर ने क्या पढ़ा है वो मुझे समझ में आ गया। सेकेंड स्टेप क्या करना है बच्चों, you have to read the text book. आपके पास जो टेक्स्ट बुक है, ठीक है, अगर नहीं है तो अपने किसी भैया या फिर किसी दीदी से ले लेना, ठीक है, या फिर आप खरीद भी सकते हो, या फिर आप टेक्स्ट बुक डाउनलोड भी कर सकते हो, एज अ पीडीएफ अवेलेबल है। क्रोम पे सर्च करोगे अगर आप जाके कि tenth standard science one science two जो भी आपका सब्जेक्ट है, टेक्स्ट बुक महाराष्ट्र बोर्ड अगर आप सर्च करोगे तो पीडीएफ आ जाते हैं, वो भी आप डाउनलोड कर लो। तो पहला स्टेप क्या था, एक्सप्लेनेशन। आपने एक्सप्लेनेशन देख लिया उस टॉपिक का, जैसे मान लो प्रोटीन सिंथेसिस पढ़ रहे हो तो आपने प्रोटीन सिंथेसिस का एक्सप्लेनेशन देख लिया। सेकंड स्टेप है बच्चों, you have to read the text book. जो भी टॉपिक आपने पढ़ा है, जो भी टॉपिक आपने समझा है अभी, उसका आपको टेक्स्ट टेक्स्ट बुक को रीड करना पड़ेगा। सही बात है, जो टेक्स्ट बुक के अंदर वो टॉपिक है उससे आपको थरवली रीड करना पड़ेगा और आपको देखना पड़ेगा कि जो सर ने समझाई है क्या वही बातें इसके अंदर लिखी है या नहीं, समझ रहे हो, जो सर ने समझाया क्या वही चीज इसके अंदर है या नहीं, सही है। और आपको टेक्स्ट बुक में जो लिखा हुआ है बच्चों वो भी अच्छे से समझ में आएगा, क्योंकि आपका जो बोर्ड एग्जामिनेशन होगा ना, जब आप बोर्ड देने जाओगे तो वो टेक्स्ट बुक के अंदर ही से आएगा, ठीक है। बोर्ड वालों के पास कोई अलग से कुछ अलग बुक नहीं होती, उनके पास वही टेक्स्ट बुक है जो टेक्स्ट बुक आपके पास है, समझ रहे हो। तो वो उसी के अंदर से क्वेश्चन प्रिपेयर करने वाले हैं जो टेक्स्ट बुक आप पढ़ रहे हो। तो सबसे important step, it is a very important step, लिख देता हूं यहाँ पे आगे, it is very important step बच्चों कि आपको टेक्स्ट बुक रीड करना ही है एक्सप्लेनेशन देखने के बाद। अब कई सारे बच्चे जब टेक्स्ट बुक रीड कर लेंगे तो उनके मन में कुछ सवाल आ सकते हैं, उनके मन में कुछ डाउट आ सकते हैं, यार सर ये ये चीज़ आपने नहीं बताई, या फिर सर मुझे ये ये चीज़ समझ में नहीं आई, ठीक है। सो थर्ड स्टेप क्या होगा, you have to ask the doubt, ask the doubt, समझ रहे हो। अगर आपको डाउट नहीं आया, आपको सब अच्छे समझ में आ गया, तो आप ये वाला स्टेप स्किप भी कर सकते हो, चलेगा। But if you have a doubt then you have to ask it बच्चों, आपको अपने डाउट को छोड़ना नहीं है। ऐसा नहीं कि चलो यार ये चीज़ समझ में नहीं आई, छोड़ो इसको, आगे बढ़ते। अगर मान लो वही क्वेश्चन आपके बोर्ड में आ गया तो आप क्या करोगे, फंस जाओगे ना फिर तो। फिर तो आप सोचोगे अपने बोर्ड में बैठ के कि यार काश सर से पूछ लिया होता एक बार, सही है। So next step you have to ask doubt. Doubt करने, डाउट पूछने के लिए आप क्या कर सकते हो, आप कमेंट कर सकते हो वीडियो के अंदर। पर इससे भी अच्छा तरीका है बच्चों, आप अगर आपको मुझसे डाउट पूछना है, क्योंकि मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूं अगर, तो आप अगर आप डायरेक्टली आ सकते हो मेरे इंस्टाग्राम पे, इंस्टाग्राम पे आओ, ठीक है, मुझे मैसेज करो, ये मेरी आईडी है, मैं आप लोगों को अपनी आईडी दे देता हूँ, बहुत सारे बच्चे हैं वहाँ पे, आप लोगों को पता है कितने बच्चे, मैं दिन में कम से कम सौ दो सौ बच्चों का डाउट क्लियर करता हूँ, मुझे बहुत सारे मैसेजेस आते हैं, ठीक है, और मैं ये कोशिश करता हूँ कि सारे के सारे बच्चों को रिप्लाई कर सकूँ, जो भी उनको डाउट है वो पूछ सकूँ, ठीक है। नहीं विश्वास हो रहा तो आगे देख लेना, सही है। तो आपको डाउट पूछना है, कोई भी डाउट हो तो इस इंस्टाग्राम पे आ जाना, मुझे मैसेज कर देना, मैं आप लोग को डाउट बता दूंगा, मतलब जो भी डाउट नहीं, जो भी आपके सॉल्यूशन है वो बता दूंगा, सही है। तो ये तीन स्टेप हो जाएंगे, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, बोलना नहीं है कोई भी बच्चे, तीन स्टेप, तीन स्टेप हो गए। अब चलो आगे बढ़ते हैं। अब इन तीन स्टेप के बाद अगर आपने एक्सप्लेनेशन देख लिया, अगर आपने टेक्स्ट बुक रीड कर ली और नेक्स्ट स्टेप आपने क्या किया, डाउट पूछ लिया, तो इन तीन स्टेप के बाद बच्चों वो जो टॉपिक है जो आप पढ़ रहे थे वो आपका पूरा का पूरा क्लियर हो चुका है, वो आपको अच्छे से समझ में आ चुका है। लास्ट, लास्ट नहीं है, फोर्थ स्टेप बच्चों आपको क्या करना है, you have to prepare notes. अब अगला स्टेप क्या करना है बच्चों, आपको नोट्स बनाने हैं। Next step you have to prepare notes. अब नोट्स क्या होता है, पहले तो आपने कभी नोट्स बनाया नहीं। नोट्स का मतलब ये होता है बच्चों कि जो भी टॉपिक आप पढ़ रहे हो उसे आप पॉइंट वाइज, ठीक है, कैसे, पॉइंट पॉइंट बाय पॉइंट आप किसी बुक में लिखो, ठीक है, पॉइंट बाय पॉइंट आप किसी बुक में लिखो और इस तरीके से वो पॉइंट लिखो कि जो आपने समझा है ना, जो आप चीज, जो चीजें आपने समझी वही चीजें आपने आपको लिखनी है, ताकि आप फ्यूचर में कभी भी उन पॉइंट को रीड करो ना तो आपको टॉपिक फटाक से समझ में आ जाए कि हाँ यार मैंने उस टाइम पे ये पढ़ा था, ये पॉइंट को रीड करने के बाद, सही है। Then you have to prepare notes. अगर आपको नोट्स प्रिपेयर करना नहीं आता तो कोई बात नहीं, मुझे इंस्टाग्राम पे आके बताना, मैंने, मेरे पास बहुत सारे नोट्स ऑलरेडी प्रिपेयर्ड है आपके टेंथ स्टैंडर्ड के साइंस टू के, क्योंकि मैं साइंस टू पढ़ाता हूँ तो साइंस टू के बहुत सारे नोट्स हैं ऑलरेडी मेरे पास, सही है। तो मुझे आके बताना, मैं आप लोगों को नोट्स सेंड, सेंड कर दूंगा या फिर मैं एप्लीकेशन पर डाल दूंगा। हमारा जो एप्लीकेशन है JR Tutorials का, इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लो, ठीक है, ठीक है। आप मुझे बोलना अगर आपको नोट्स चाहिए होगा तो मैं यहाँ पे इस एप्लीकेशन पर डाल दूंगा। पर सारे बच्चे मेरे नोट्स पे डिपेंड नहीं रहेंगे, आपको खुद के नोट्स भी बनाने हैं। अगर आप खुद का नोट्स बनाओगे ना बच्चों तो वो आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल होगा, सही है, वो आपके लिए ज़्यादा अच्छा होगा, सही है, समझ में आ गई बात। Then you have to prepare the notes. Notes बनाने के बाद क्या करें, नोट्स बनाने के बाद बच्चों you have to revise. क्या करना है बच्चों, आपको उस चीज़ को पढ़ना है, जो नोट्स आपने बनाए हैं उस नोट्स को क्या करना पड़ेगा, आपको प्रिपेयर करना पड़ेगा, पढ़ना पड़ेगा, सही है। और ये आपको ध्यान में रखना है कि जो भी आप नोट्स बना रहे हो, ठीक है, जो भी आप नोट्स का प्रिपरेशन कर रहे हो, इस नोट्स के अंदर बच्चों टेक्स्ट बुक की हर एक लाइन कवर होनी चाहिए। Each line of Text book should be covered, समझ रहे हो? मतलब टेक्स्ट बुक की हर एक लाइन कवर होनी चाहिए, क्योंकि बोर्ड बना रहा है ना आपके घर, मतलब आपके जो स्कूल के टीचर है वो तो नहीं बना रही एग्जाम, मैं तो क्वेश्चन पेपर नहीं बना रहा हूँ कि मैं आपको बता दूंगा ये क्वेश्चन है, बोर्ड बना रहा है, वो तो चाहते हैं कि कितना से कितना मैं डिफिकल्ट बना दूं क्वेश्चन ताकि बच्चे समझ ही ना पाए। तो ऐसा नहीं करना है, वो कोई अलग से किसी बुक से नहीं बढ़ाएंगे, बारहवीं के बुक से क्वेश्चन नहीं बनाएंगे, दसवीं, दसवीं के बुक से क्वेश्चन बनाएंगे। बट ऐसा कुछ हो सकता है कि जो लाइन उनको लगती होगी यार ये लाइन बच्चे ध्यान नहीं देंगे, तो इस लाइन से अपन क्वेश्चन बना देते हैं। आपको हर एक लाइन समझनी है, ठीक है, हर एक लाइन पढ़नी है। और अगर आपने इन पांच स्टेप को फॉलो किया बच्चों, तो आपके जो प्रिपरेशन है वो सबसे अच्छी होगी, आपकी जो मिस्टेक्स हैं वो सबसे कम होंगे, सही है। और इन्हीं स्टेप्स को आपको फॉलो करना है हर एक टॉपिक के लिए, सही है। कोई भी बच्चा ये नहीं करेगा कि वो पूरा का पूरा लेसन सबसे पहले वीडियो देखे, पूरे लेसन का चलो मैं वीडियो देखता हूँ, पाँच छह वीडियो एक साथ देखता हूँ, फिर पूरा का पूरा टेक्स्ट बुक पढ़ूंगा बैठ के पूरे लेसन का। ऐसा नहीं करना है, इसमें आप बोर हो जाओगे, मुझे पता है ना, आप बोर हो जाओगे। आपको एक लेसन का सिर्फ एक टॉपिक सेलेक्ट करना है, छोटा सा टॉपिक, टॉपिक बाय टॉपिक आपको जाना है, ठीक है। और अभी आपका, अ, ये चल रहा है ना, वेकेशन चल रहा है, तो वेकेशन के टाइम पे आप ट्राई करो कि आप कम से कम ऑलमोस्ट कम से कम आप thirty to forty percent syllabus आप खत्म कर दो, समझ रहे हो, थर्टी टू फोर्टी परसेंट आप सिलेबस खत्म कर दो इस वेकेशन के टाइम पे, क्योंकि ऑलमोस्ट आपके जो ex-, जो कॉलेज है, आपका जो स्कूल है, कॉलेज तो नहीं आपका, आपका जो स्कूल है वो जून में शुरू होने वाला है, ठीक है, at the mid of June या फिर at the last of June, सही है। तो एटलीस्ट ट्राई करो ये जो छुट्टियां हैं इसमें गेम भी खेलो, एंजॉय भी करो, साथ साथ में स्टडी भी करो, ठीक है। तीन चार घंटा स्टडी करोगे तो बहुत अच्छा होगा आपके फ्यूचर के लिए, आपके टेंथ स्टैंडर्ड के लिए, ठीक है। समझ में आ गया, ठीक है। तो बच्चों आई होप आप लोग के लिए वीडियो हेल्पफुल रहेगा। कमेंट करके बताना आपको ये वीडियो कैसी लगी है। वीडियो को लाइक जरूर से कर देना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर जरूर से कर देना, और अगर आप पुण्य कमाना चाहते हो थोड़ा सा भी तो अपने दोस्तों तक इस वीडियो को शेयर जरूर से कर देना, ठीक है, चलेगा। सो बच्चों इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। जितनी भी चीज़ें मैंने बताई हैं आई होप आप लोगों को चीज़ें समझ में आई होंगी, ठीक है। सो मिलते हैं अगले किसी लेक्चर वीडियो में, तब तक के लिए कीप स्टडी।